नमस्कार मैं रिंकु मिश्रा स्वागत करती हूँ आप सभी का वार्टलाब टीवी में लखेप और खेरी के गोला गोकर नाथ ठाना शिक्त से एक बहुत ही आस्यरिजनक खबर आई है जी हाँ वकीलों ने मा और बेटे को टंडे से बीच शड़कते दोड़ा दोड़ा कर पीटा है जी हाँ आई देखती है एक बेटे को लाठियों से जम कर पीटा लखेप और खेरी के गोला गोकर नाथ ठाना शिक्त से एक अस्यरिजनक घटना सामने आई है जहां आदालक परिसर में एक वकील ने अपने साथियों के साथ मिलकर एक महिला और उसके बेटे को बीच शड़क पर लाठी और डंडे से पिटाई की है घटना से इलाके में हड़कम्प मज गया है दरासल यह वकील शंकरलाल के साले है महिला का आरोप है कि उसने ध्रोके से पचीस बिगाज जमीन अपने नाम कर ली मामने की शिकायद तहसील परिसर में SDM से की थी लेकिन अधिवक्ता शंकरलाल ने महिला और उसके बेटे को देखा और लाठी डंडों से उन दोनों की पिटाई की वकीलों ने मिलकर मा और बेटे की जम कर पिटाई की मौकी पर मजूत एक इंस्पेक्टर ने वकील से महिला और उसके बेटे को मुश्किल से बचाया मा और बेटे को काफी चोट आई है उन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भेज दिया गया है इस घटना को लेकर महिला ने गोला को तवाली को लिखित शिकायत की है कुछ लोगों ने इस घटना का वीडियो बनाया और शोर्षल मीडिया पर वाइरल कर दिया इस मामले में एस्पी लकहीं पूर खीरी मुनम का कैना है कि महिला की शिकायत पर प्रात्मिक दर्ज की गई है मामने की जाज के बाद आगे की कारवाई की जाएगी न्याई पालिका पर करी बेशर्मी से चोट ऐसे उदंड वकील से छीन लेना चाहिए काला कोट अगर कट घरे तक पहुँचने वाला इंसान और न्याई दिलाने वाला वकील ही अन्याई पर उतर जाए तो कहा जाएगी जनता और कैसे मिलेगी इंसान तो वाला आपकी आपका नजर्या आपकी आवाज